नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel technical Abhishek Rajak में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि आप अपना Roll Number Kase निकाल सकते हैं UP Board 2021 का। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि मैंने इसी टॉपिक पर एक वीडियो बनाया था कि अपना Roll Number kase निकाल सकते हैं। तो उस टॉपिक पे आप लोगों का काफ़ी प्यार और सपोर्ट रहा, वो वीडियो काफ़ी अच्छी वायरल भी हो गई, लगभग 6000 तक उस पर व्यूज भी आ चुके हैं। लेकिन बहुत से स्टूडेंट का इस वीडियो पे कमेंट ये था कि सर हमारा जो ये Roll Number है नहीं निकल रहा, ये फेक है वगैरह वगैरह। मुझे काफ़ी गालियाँ भी मिल रही थी इसके संबंध में। लेकिन कई बच्चों ने इस तरीके से अपने Roll Number को निकाल भी लिया और साथ में जब उन्होंने अपने टीचर से बात करके Roll Number के बारे में पूछा तो दोनों Roll Number उन्हें मैच भी हुआ। तो मैं आपको बता दूं कि मैं जो भी तरीका बताया था वो जेन्युइन तरीका है, आप इसके थ्रू निकाल सकते हैं। हालांकि बात आती है कि ये 2020 का तरीका है, लेकिन मैं आपको बता दूं जो बच्चे 2020 में एडमिशन लिए हैं और 2021 में आपकी जो बोर्ड परीक्षाएं हो रही हैं वो सब डाटा जाके जब फीड हुआ है तो यहाँ पे ही फीड हुआ है। उसके बाद जब यहाँ पे आप निकाल रहे हैं तो आपका 2021 का ही Roll Number निकल रहा है, ना कि पुराना Roll Number निकल रहा है। क्योंकि हम आपको बता दें कि अगर मान लीजिए यहाँ देख सकते हैं हाई स्कूल का आपको निकालना है तो हाई स्कूल पर क्लिक कर सकते हैं और परीक्षा वर्ष 2020 ही शो होगा और जनपद जो है आपको यहाँ से सेलेक्ट करना होगा। तो चलिए हम आपको दिखा दे रहे हैं फिर से निकाल के। और यहाँ से आप आपको करना क्या होगा, स्कूल सेलेक्ट कर लेना होगा। तो आप यहाँ से अपना कोई भी स्कूल सेलेक्ट कर लेते हैं जिस आप स्कूल में पढ़ते हैं। तो ये देख सकते हैं हम स्कूल को भी सिलेक्ट कर लिए। अब आपको करना क्या होगा, यहाँ कैंडिडेट, कैंडिडेट का नाम डालना होगा, मतलब जिसका आपको निकालना है। तो यहाँ दो अक्षर भी डाल सकते हैं, तीन अक्षर भी डाल सकते हैं। तो चलिए हम आपको दिखा देते हैं डाल के। ये देख सकते हैं मैंने अभिषेक यहाँ डाल दिया। जैसे ही अभिषेक डाल के अब आपको सर्च स्टूडेंट पर क्लिक करना होगा। तो देख सकते हैं जैसे ही मैं सर्च स्टूडेंट पर क्लिक कर देता हूँ तो मेरे सामने पूरी डिटेल यहाँ पे शो होने लगेगी। तो चलिए हम आपको बताते हैं ये किस तरीके से जेन्युइन है या गलत है। तो यहाँ देख सकते हैं जैसे ही आप सर्च पे क्लिक कर देते हो यहाँ देख सकते हैं Roll Number आपका आ जाएगा और रजिस्ट्रेशन नंबर आ जाएगा और candidate name, mother's name, father's name और डीओबी डेट ऑफ बर्थ। तो मैं आपको बता दूं, जैसा कि आप सभी को पता होगा कि आपका अभी जल्द ही प्रैक्टिकल भी हुआ होगा, तो आपके स्कूल में आपको Roll Number भी बताए होंगे। तो जैसे ही यहाँ देख सकते हैं जो Roll Number यहाँ आपको मिल रहा है वही Roll Number यही रोल नंबर आपको स्कूल में भी मिलेगा, मैं आपको हंड्रेड परसेंट यहाँ बता दे रहा हूँ। तो आप इस तरीके से अपने रोल नंबर को देख सकते हैं। इस वेबसाइट का जो लिंक है मैं यहाँ डिस्क्रिप्शन में देती हूँ, आप डायरेक्ट इस पर आके फिर से अपना जो रोल नंबर देख सकते हैं। और ये पूरी तरीके से जेन्युइन तरीका है, इसमें आप कोई भी संदेह नहीं कर सकते कि सर ये आप फेक बताएं या वगैरह वगैरह, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पे जब हम डिटेल डाल रहे हैं तो ये उन्हीं बच्चों का आ रहा है जो इस वक्त हाई स्कूल में हैं और जो पेपर देने वाले हैं। तो इस तरीके से आप हाई स्कूल और इंटरमीडिएट दोनों का निकाल सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे कि ये फेक है या नहीं। तो मैं आपको बता दूँ ये पूरी सही तरीका है, इससे आप निकाल सकते हैं। और काफ़ी बच्चों ने कमेंट किया कि सर ये तरीका काम कर रहा है और इससे हमने अपना जो रोल नंबर है वो हासिल भी कर लिया, देख भी लिया। तो इस तरीके से आप अपना रोल नंबर देख लीजिएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।